नमस्कार दोस्तों, cgpsc Prelims exam 2023 का ऑनलाइन फॉर्म को कैसे और किस प्रकार से भरना है, इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी दिया जाएगा दोस्तों। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए दोस्तों और इस वीडियो को शेयर कीजिए कि आपको cgpsc Prelims के लिए ऑनलाइन फॉर्म को कैसे भरना है, किस प्रकार से भरना है, सभी जानकारी इस वीडियो में डिटेल में दिया जाएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो cgpsc form भरने के लिए सबसे पहले हमें गूगल पर आना है, क्रोम पर, यहाँ पर हमें लिख देना है cgpsc, इस प्रकार से हमें लिख के सर्च कर देना है। जैसे हम लिख के सर्च करेंगे उसके पश्चात दोस्तों जो cgpsc का ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पर खुल के आ जाएगा, H T T P S P S C dot C G dot G O V dot in. यहाँ पर Chhattisgarh public service commission C G P S C, तो इस पर हमें क्लिक कर देना है। C G P S C Chhattisgarh public service commission वाले पर यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके पास दोस्तों हमें स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है।
इस प्रकार से हमें स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पर देखना है advertisement for state service examination 2023। यहाँ पर आ, आ रहा है दोस्तों apply online CGPSC prelims exam 2023 के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर आ रहा है अप्लाई ऑनलाइन। तो हमें इसी पर क्लिक कर देना है अप्लाई ऑनलाइन पर। जैसे अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों पेज खुल के आ रहा है। यहाँ पर online application state service examination 2023 यहाँ पर दोस्तों एडवर्टाइजमेंट आ रहा है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर आपको देखना है केवल click here to view advertisement state service exam. यहाँ पर आपको केवल विज्ञापन को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है तो यहाँ पर दोस्तों दूसरा पर click here to apply online application of state service prelims examination 2023। यहाँ पर दोस्तों अप्लाई करने के लिए यहाँ पर क्लिक कर दे रहे हैं। लेकिन आप ऑलरेडी लॉगिन कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर already registered candidate can click here to login for online application. जैसे आपका यूज़र आईडी पासवर्ड बन चुका है cgpsc Prelims के लिए, यहाँ पर दोस्तों cgpsc में तो आपको तीसरा ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आपका यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट हो चुका है तो ही, अगर आपका यूज़र आईडी पासवर्ड नहीं बना है तो दोस्तों यहाँ पर आप पहले पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर दूसरा पर क्लिक है टू अप्लाई पर। अगर आपका ऑलरेडी बन चुका है तो तीसरे पर क्लिक करेंगे। लेकिन अगर आपका दोस्तों फॉर्म में किसी भी प्रकार से कोई मिस्टेक होता है तो आपको चौथे नंबर पर आना है, click here to edit in online application. अगर आपको फॉर्म में किसी भी प्रकार से मिस्टेक हो जाता है तो उसके पश्चात दोस्तों आपको स्पेशल छूट दिया जाएगा एप्लीकेशन को एडिट करने के लिए जो पाँचवें नंबर पर है। अगर आपका यूज़र आईडी पासवर्ड बन चुका है तो आपको यहाँ पर तीसरे ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अगर आपका नहीं बना है तो दूसरे पर। तो इस प्रकार दोस्तों हमें नहीं बना है तो दूसरे पर क्लिक कर देंगे इस प्रकार से। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों इस प्रकार से हमें रजिस्ट्रेशन करने के लिए दे रहा है।
जी दोस्तों रजिस्टर पर हम लोग क्लिक करेंगे, रजिस्टर वाले ऑप्शन पर, और सेकंड ऑप्शन रहेगा लॉगिन। तो दोस्तों जैसे आपका यूज़र आईडी पासवर्ड पहले से बन चुका होगा तो आप उसको किस प्रकार से लॉगिन करना है, तो यहाँ पर दोस्तों आ रहा है लॉगिन। अगर आपका पहले से यूज़र आईडी पासवर्ड में बन चुका है तो आपको यहाँ पर आना है, लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ से आप लॉगिन करना चाहते हैं यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। और अगर आपका यूज़र आईडी पासवर्ड नहीं बना है तो किस प्रकार से करना है, यहाँ पर आपको अपना पर्सनल डिटेल डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, अपना ईमेल आईडी डालना है और जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे।
आपको अपना पर्सनल डिटेल को फिल करेंगे आपके मार्कशीट के अनुसार। उसके पश्चात अपना मोबाइल नंबर को फिल करेंगे, जो भी आपका मोबाइल नंबर है। उसके पश्चात आपको ईमेल आईडी को फिल करना है। उसके पश्चात जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे।
डिटेल को फिल करने के पश्चात दोस्तों इस प्रकार से कैंडिडेट का नाम को डालना है, मोबाइल नंबर को डालना है, ईमेल आईडी को डालना है और जनरेट ओटीपी पर हमें क्लिक कर देना है। इस प्रकार दोस्तों ओटीपी भेज दिया गया है, email ID and mobile number दोनों में ओटीपी को भेज दिया गया है, उसको यहाँ से आपको डालना है। उसके पश्चात दोस्तों यहाँ से आपको मोबाइल नंबर वाला ओटीपी को डालना है, ईमेल आईडी वाले ओटीपी को डालना है। उसके पश्चात दोस्तों सबमिट पर हमें क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से आपको मोबाइल ओटीपी, ईमेल ओटीपी को डालने के पश्चात सबमिट पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे दोस्तों इस प्रकार से हमें वेट कर लेना है इस प्रकार से दोस्तों। लेकिन अगर आपका यूज़र आईडी पासवर्ड बन चुका है तो किस प्रकार से आपको लॉगिन करना है, यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। उसके पश्चात दोस्तों लॉगिन पर क्लिक करने के पश्चात आप रजिस्ट्रेशन करते समय CGPSC prelims online form भरते समय जो भी आप जीमेल आईडी दिए थे, ईमेल आईडी, जीमेल आईडी, उसको यहाँ पर डालना है। उसके पश्चात पासवर्ड को डालना है, जो भी आपका पासवर्ड है। अब आप जिस समय cgpsc के लिए फॉर्म भरे थे उस समय आपके जीमेल में यूज़र आईडी और पासवर्ड दोनों को भेज दिया गया था। उस यूज़र आईडी और पासवर्ड को यहाँ पर डालना है। अगर आप अपना यूज़र आईडी पासवर्ड को भूल गए तो आपको यहाँ पर आना है फॉरगेट पर। अगर आप भूल चुके हैं अपने यूज़र आईडी पासवर्ड को यहाँ पर फॉरगेट पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे फॉरगेट पर क्लिक करेंगे उसके पश्चात जो आप जीमेल आईडी दिए थे रजिस्ट्रेशन करते समय उस जीमेल आईडी यहाँ पर देंगे, I am not robot पर क्लिक करेंगे, इसको भी राइट क्लिक करेंगे, उसके पश्चात सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप सबमिट पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से आप अपना जीमेल आईडी को देंगे, I am not robot पर क्लिक करेंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे उसके पश्चात दोस्तों आपका रीसेट योर पासवर्ड, यहाँ पर दोस्तों आपको ओटीपी भेजा जाएगा आपके जीमेल आईडी में। उस जीमेल में जो भी ओटीपी जाएगा उसको यहाँ पर डालेंगे। उसके पश्चात पासवर्ड को अपने हिसाब से अपने मन से क्रिएट करेंगे। यहाँ पर आ, उसके पश्चात कंफर्म पासवर्ड, आप यहाँ पर जो भी पासवर्ड देंगे उसी को यहाँ पर कंफर्म करेंगे, I am not robot पर क्लिक कर देंगे। उसके पश्चात जैसे सेव पर क्लिक करेंगे तो आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड cgpsc prelims के लिए यूज़र आईडी और पासवर्ड फॉरगेट होके चेंज होके इस प्रकार से चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपका बन चुका है आपका यूज़र आईडी पासवर्ड पता है, यहाँ पर बैक टू लॉगिन पर आएंगे। उसके पश्चात आप यहाँ पर अपना जीमेल आईडी को डालेंगे, पासवर्ड को डालेंगे cgpsc prelims का। उसके पश्चात यहाँ पर I am not robot पर क्लिक करेंगे, उसके पश्चात लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। तो इस प्रकार से अपना यूज़र आईडी के रूप में जीमेल आईडी को डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, I am not robot पर क्लिक करेंगे तो राइट चिन्ह आ जाएगी इस प्रकार से। उसके पश्चात लॉगिन पर हमें क्लिक कर देना है।
जैसे ही दोस्तों लॉगिन पर क्लिक करेंगे उसके पास cgpsc Prelims exam 2023 के लिए ऑनलाइन फॉर्म खुल के आ रहा है। यहाँ पर स्टेट सर्विस प्रीलिम्स एग्जाम 2023, तो हम इसी वाले लिंक पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों जैसे हम लोग क्लिक करेंगे इस प्रकार से हमें इसे टच करे हुए रहना। उसके पास यहाँ पर आ रहा है दोस्तों अप्लाई करके, तो हमें अप्लाई पर क्लिक कर देना है। जैसे अप्लाई पर क्लिक करेंगे उसके पास साथ दोस्तों रजिस्ट्रेशन करते समय आपको जो पर्सनल डिटेल दिया था वह पर्सनल डिटेल यहाँ पर से खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा, आपका जीमेल आईडी आ जाएगा, उसके पास साथ कैंडिडेट का नाम आ जाएगा, कैंडिडेट के फादर का नाम आ जाएगा, फिर कैंडिडेट का मदर नाम आ जाएगा, उसके पश्चात नेशनलिटी आ जाएगा। cgpsc Prelims 2023 online form भरते समय इस प्रकार से पर्सनल डिटेल आ जाएगा। इस, इसके पास पश्चात दोस्तों आपको नीचे की तरफ आएंगे, उसके पश्चात आपका यहाँ पर रिलीजन आ जाएगा, हिंदू है, सिख, ईसाई, जो भी आप सेलेक्ट किए थे। उसके पश्चात आपका जेंडर आ जाएगा, मेल फीमेल थर्ड जेंडर जो भी है। उसके पश्चात आपका मैरिटल स्टेटस, शादी का स्टेटस, इसको आप चेंज कर सकते हैं। इसके पश्चात आपका डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वह आ जाएगा। उसके पश्चात आपको कितने उम्र हो रहा है वह आ जाएगा। उसके पश्चात आपका बर्थ प्लेस, आपका जन्म कहाँ हुआ है, किस स्थान में हुआ है, कहाँ हुआ है, आप बर्थ प्लेस को यहाँ पर लिखेंगे। आप जिस भी जगह में आपका बर्थ प्लेस हुआ है, जहाँ जन्म हुआ है, जिस स्थान में, जिस गांव में या जिस शहर में, उसको यहाँ पर आपको लिखेंगे। उसके पश्चात दोस्तों आपको अपना डॉक्यूमेंट यहाँ पर document to submit by you as proof of date of birth, आपके डेट ऑफ बर्थ के रूप में आप कौन सा डॉक्यूमेंट को सबमिट करेंगे आपका जन्म तिथि के रूप में, तो यहाँ पर दसवीं मार्कशीट को सबमिट कर देना। उसके पश्चात दसवीं मार्कशीट का रोल नंबर, यहाँ पर roll number, certificate number, so and on document to be submitted as proof of date of birth. Date of birth के रूप में जिस डॉक्यूमेंट को सबमिट कर रहे हैं उस डॉक्यूमेंट का यहाँ पर रोल नंबर को यहाँ से आपको या सर्टिफिकेट नंबर को यहाँ पर आपको लिखना होगा। रोल नंबर या सर्टिफिकेट नंबर को यहाँ पर लिखेंगे और यहाँ पर दसवीं मार्कशीट को सिलेक्ट करना और रोल नंबर को लिख देना आपके दसवीं का, या अगर आप दसवीं का देना नहीं चाहते हैं तो जिस भी का आप देना चाहते हैं उसको यहाँ पर लिखेंगे। उसके पश्चात दोस्तों आप अपने यहाँ पर छत्तीसगढ़ रेसिडेंशियल डिटेल को फिल करनी, यहाँ पर कि आप छत्तीसगढ़ का मूल निवासी हैं या नहीं, डोमिसाइल ऑफ छत्तीसगढ़, तो यस पर क्लिक करेंगे। उसके पश्चात डिस्ट्रिक्ट सोन द यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट किस ज़िले से बना है तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आपका जिस भी ज़िले से आपका यहाँ पर बना होगा आपका निवास प्रमाण पत्र, उस ज़िले को आपको यहाँ पर से आपको चयन कर लेना होगा। आपका निवास प्रमाण पत्र यहाँ पर जिस भी ज़िले से बना हो, जैसे कि नया ज़िला हो या पुराना ज़िला हो, जिस भी ज़िले से बना होगा उसको आपको यहाँ पर चयन करेंगे। उसके पश्चात दोस्तों लोकेलिटी को चयन करना है। आपका यहाँ पर लोकेलिटी में रहेगा, आपका रूरल रहेगा, अर्बन रहेगा, इस प्रकार जो भी रहेगा उसको आप यहाँ पर चयन करेंगे। जैसे आप ग्रामीण एरिया से हैं तो रूरल को चयन करेंगे, अगर आप शहरी से हैं तो अर्बन पर चयन करेंगे। जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार से उसके पश्चात आपको नीचे की तरफ आना है, आपको अपना कैटेगरी को चयन करना होगा। यहाँ पर आपका कैटेगरी क्या है, जैसे कि आप ओबीसी से हैं तो यहाँ पर ओबीसी, एसटी, एससी, ओबीसी जिस भी कैटेगरी से आते हैं उस कैटेगरी को आपको चयन करेंगे। उसके पश्चात आपको अपना सर्टिफिकेट, आपका जो है जाति प्रमाण पत्र का आवेदन संदर्भ क्रमांक को डालेंगे और कि, किस ज़िले के द्वारा जारी किया गया है उसको यहाँ पर चयन करेंगे। किस ज़िले के द्वारा आपका सर्टिफिकेट को इशू किया गया है, आपके जाति प्रमाण पत्र को, उस ज़िले को चयन करेंगे। और यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर आपको जो है जाति निवास का सर्टिफिकेट नंबर को आपको यहाँ पर डालेंगे। उसके पश्चात सर्टिफिकेट इशू अथॉरिटी किसके द्वारा जारी किया गया है, जैसे एक नायब तहसीलदार है, तहसीलदार है, जिस भी के द्वारा जारी किए गए हैं उस पोस्ट का नाम को आपको यहाँ पर लिखेंगे। जैसे तहसीलदार के द्वारा जारी किया गया है तो यहाँ पर रहेगा तहसीलदार, अगर नायब तहसीलदार के द्वारा जारी किया गया तो नायब तहसीलदार। इस प्रकार से आपको यहाँ पर लिख देना है अपने जो भी स्थायी है, निवास है, उसको देख के जहाँ पर सिग्नेचर रहेगा अधिकारी उसके नीचे में उसका पद का नाम लिखा हुआ रहता है, उस पद को यहाँ पर आपको लिख देना है। उसके पश्चात रहेगा डेट, यहाँ पर इशू डेट रहेगा, किस तारीख का आपका जो है स्थायी बना है उस डेट को यहाँ पर डालेंगे। उसके पश्चात दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर यहाँ पर आपको P H detail, physical detail को फिल करेंगे। Are you different abled person है या नहीं, क्या विकलांग है या नहीं, उसको आपको यहाँ पर चयन करेंगे यस या नो करके। इस प्रकार से यस या नो करके आप उसको चयन करेंगे। उसके पश्चात दोस्तों आपको नीचे की तरफ आना है। उसके पश्चात चयन करना है एक्स सर्विसमैन, क्या आप एक्स सर्विसमैन भूतपूर्व सैनिक परिवार से हैं कि नहीं, आपको यस या नो पर आपको क्लिक करेंगे। यहाँ पर यस या नो इस प्रकार से। उसके पश्चात दोस्तों आपको अदर डिटेल को इस प्रकार से आपको फिल करना होगा यस या नो करके। यहाँ पर दोस्तों जो जो डिटेल है आपको ये आपको अच्छे से आपको रीड कर लेना है, उसके पश्चात आपको डाल देना है। Are you government employee आप छत्तीसगढ़ के, आप छत्तीसगढ़ राज्य में गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, इस प्रकार से यस या नो पर आपको चयन करेंगे। उसके पश्चात दोस्तों यहाँ पर not for Sikh, not for शिक्षाकर्मी, होमगार्ड, एक्स सर्विसमैन, छटनी एम्प्लॉय, कॉन्ट्रैक्टर, इस प्रकार से दोस्तों फॉर शिक्षाकर्मी आप एम्प्लॉय ऑफ छत्तीसगढ़, इस प्रकार दोस्तों आपको देख लेना है। उसके पश्चात आप चयन करेंगे। उसके पश्चात are you contract based of government employee है या नहीं, आपको यहाँ पर यस या नो पर आपको क्लिक कर देना है। आप अभी जो हैं उसके अनुसार आपको इसको फिल करना होगा। उसके पश्चात है दोस्तों कि are you serving as home guard के रूप में काम करते हैं, आप होम गार्ड के रूप में काम करते हैं कि नहीं, यस या नो को आप यहाँ पर चयन करेंगे। उसके पश्चात है अगला आर, यहाँ पर दोस्तों आर अवेयर you शिक्षाकर्मी या पंचायत कर्मी, इस प्रकार शिक्षाकर्मी हैं या पंचायत कर्मी हैं, आपको यहाँ पे चयन करेंगे यस या नो पर। उसके पश्चात नीचे की तरफ आएंगे, उस, उसके पश्चात है are you छटनी एम्प्लॉय, आपको किसी भी पोस्ट से छांटा गया है, छांट के अलग किया गया है, इस प्रकार से यस या नो पर आपको चयन करेंगे। अगर आप हैं तो ही यस करेंगे, नहीं है तो नो पर ही आपको रहना है।
उसके पश्चात है दोस्तों आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको देखना है candidate have been awarded by government for inter caste merit certificate. इस प्रकार से दोस्तों इंटर कास्ट मेरिट सर्टिफिकेट में आपको अवार्ड दिया गया है कि नहीं, इस प्रकार से आपको यस या नो पर क्लिक करेंगे। उसके पश्चात इस candidate has been awarded by Chhattisgarh government with any following award, जैसे राजीव पांडे अवार्ड है, गुंडाधुर अवार्ड है, महाराजा प्रवीर चंद्र भंजदेव अवार्ड है। इस प्रकार किसी भी अवार्ड से आपको सम्मानित किया गया है या नहीं, आपको यस या नो पर आपको चयन करेंगे। उसके पश्चात है दोस्तों यहाँ से आपको देखना होगा, यहाँ पर are you exclude from examination selection by any authority या इंस्टीट्यूट, आपको किसी भी एग्जाम से बाहर किया गया है या नहीं, आपको यहाँ पर यस या नो करके आपको चयन करना होगा। इसके पश्चात क्या कैंडिडेट एवर टर्मिनेटेड या punishment during the term of service, किसी भी को क्या उसके सर्विस के आधार पर पनिश किया गया है या हटाया गया है, आपको यस या नो करके चयन करेंगे। उसके पश्चात दोस्तों अगला है are you ever declared guilty in any criminal case, कि आपके नाम पर किसी भी प्रकार से क्रिमिनल केस बना है या नहीं, आपको यस या नो पर आपको क्लिक करना है। उसके पश्चात दोस्तों क्या are you defence service personnel disable in operation during hospitalised any foreign country या डिस्टर्ब एरिया एंड रिलीज, इस प्रकार दोस्तों आपको यस या नो पर आपको किसी भी सर्विस डिफेंस सर्विस में आपको डिसेबल्ड इन ऑपरेशन ड्यूरिंग किसी भी ऑपरेशन में आपको चोटिल हुआ है कि नहीं, इस प्रकार से उसके पास आपको हॉस्पिटलाइज्ड किया है कि नहीं, इसको आपको यस नो करके आपको चयन करना होगा। उसके पश्चात दोस्तों यहाँ पर आप candidate who is bona fide, यहाँ पर दोस्तों आपको Indian origin Indian passport holder, इस प्रकार से यस या नो करके आपको चयन करना होगा, यस या नो। उसके पश्चात क्या bona fide of Indian origin, तो इस प्रकार से नो रहेगा। उसके पश्चात दोस्तों आप इन सभी डिटेल को फिल करने के पश्चात आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए दोस्तों इन सभी डिटेल को फिल करके मैं आगे का प्रोसेस करके बता रहा हूँ कि किस प्रकार से आपको आगे का प्रोसेस करना होगा। तो इस प्रकार से आपको अपना पर्सनल डिटेल में मोबाइल नंबर आ जाएगा, जीमेल आईडी, कैंडिडेट का नाम, फादर नाम, मदर नाम, nationality, religion, gender, marital status, date of birth आ जाएगा। उसके पश्चात आपका बर्थ प्लेस, फिर आपको बर्थ डेट को प्रूफ करने के लिए दसवीं का मार्कशीट, फिर मार्कशीट का रोल नंबर या सर्टिफिकेट नंबर, फिर छत्तीसगढ़ का आप निवासी हैं कि नहीं, यस या नो पर क्लिक करेंगे। फिर छत्तीसगढ़ में किस ज़िले का निवासी हैं उसको चयन करेंगे, फिर लोकेलिटी, फिर आपको कैटेगरी। उसके पश्चात दोस्तों कैटेगरी में आप किस कैटेगरी से आते हैं, फिर आपका अपना सर्टिफिकेट नंबर डालेंगे, फिर सर्टिफिकेट किस ज़िले के द्वारा जारी किया गया उसको डालेंगे।
फिर जारीकर्ता अधिकारी का किस पोस्ट पर है उसको डालेंगे, फिर सर्टिफिकेट इशू डेट को डालेंगे, पीएच को डालेंगे यस या नो करके। उसके पश्चात एक्स सर्विसमैन, फिर अदर डिटेल सभी यहाँ पर आपको देख लेना है अपने अनुसार। उसके पश्चात यस या नो करके इन सभी को आपको चयन करेंगे। अगर है किसी में तो यस करेंगे, नहीं है तो सभी में यहाँ पर नो कर देंगे। उसके पश्चात आपको यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका पर्सनल डिटेल सेव हो जाएगी। जैसे पर्सनल डिटेल सेव होगा उसके पश्चात अगला स्टेप रहेगा आपका परमानेंट एड्रेस। तो यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन करते समय अगर आप दिए रहेंगे उसको आप यहाँ पर परमानेंट एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा, जो भी आपका आपका एड्रेस रहेगा वो आ जाएगा। उसके पश्चात स्टेट में आप किस स्टेट से हैं वह इस प्रकार से आपको चयन करेंगे। अगर आप छत्तीसगढ़ से हैं तो यहाँ पर आपको छत्तीसगढ़ चयन करेंगे। फिर छत्तीसगढ़ में किस ज़िले का निवासी हैं उसको आपको इस प्रकार से आपको चयन कर लेना होगा। उसके पश्चात दोस्तों पिन कोड रहेगा, पिन कोड यहाँ पर चयन करेंगे, जो भी आपका पिन कोड रहेगा। उसके पश्चात आपका नियर पुलिस स्टेशन, आपका नज़दीकी पुलिस थाना को यहाँ पर लिखेंगे। उसके पश्चात अगर आपका एड्रेस सेम है तो यहाँ पर परमानेंट एड्रेस पर टिक लगा देंगे। उसके पश्चात नीचे की तरफ आपको आना होगा, सभी डिटेल ऑटोमेटिक से ले लेगा। उसके पश्चात हमें सभी को यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आगे का प्रोसेस हो जाएगा। उसके पश्चात एड्रेस को फिल होने के पश्चात आपको अपना क्वालिफिकेशन डिटेल को फिल करेंगे। जैसे कि क्वालिफिकेशन में जो भी छात्र फाइनल ईयर में है और उनका एज, जो भी छात्र मतलब अभी फाइनल ईयर में है अपने ग्रेजुएशन का और उनका उम्र 21 वर्ष कंप्लीट हो चुका है तो वह फॉर्म भर सकते हैं फाइनल ईयर वाले। तो फिर आपको अपना स्टे, अगला स्टेप जो रहेगा qualification CGPSC prelims online form भरने में क्वालिफिकेशन डिटेल को किस प्रकार से और कैसे भरना है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले टेन प्लस टू मतलब आपको बारहवीं का क्वालिफिकेशन भरेंगे, फिर आपका ग्रेजुएशन का डिटेल को भरेंगे। उसके पश्चात अगर आप कोई अन्य कोर्स किए हैं उनको भरेंगे। बारी बारी से आपको पूर्ण अपना क्वालिफिकेशन को भरना होगा। सबसे पहले आपको बारहवीं क्लास को भरेंगे, उसके पश्चात आपको ग्रेजुएशन को भरेंगे, उसके पश्चात अगर अगर आप अन्य कोर्स किए हैं ग्रेजुएशन के बाद उन डिटेल को फिल करेंगे। मतलब क्रम से जो जो कोर्स किए हैं उसको आपको फिल करेंगे यहाँ पर दोस्तों। तो आपको सबसे पहले दसवीं क्लास को मतलब बारहवीं क्लास को फिल करेंगे। उसके पश्चात नेम आप कोर्स एंड डिग्री, तो यहाँ पर रहेगा दोस्तों आपको बारहवीं क्लास का रहेगा, केवल आपको यहाँ पर लिख देना है बारहवीं में ट्वेल्व इस प्रकार से। उसके पश्चात किस बोर्ड से आप पास आउट किए हैं अपना ट्वेल्व को, उस बोर्ड का नाम लिखे। जैसे आप छत्तीसगढ़ से किए हैं तो यहाँ पर C G B S E Raipur लिख सकते हैं, या अगर आप सी बी एस ई से पास किए हैं तो सी बी एस ई लिख सकते हैं। उसके पश्चात किस इंस्टीट्यूट से आप किए हैं, मतलब किस स्कूल से किए हैं, किस कॉलेज से किए हैं। जैसे आप ग्रेजुएशन को फिल करेंगे तो इंस्टीट्यूट में नाम में रहेगा आपका कॉलेज नाम रहेगा, और अगर आप बारहवीं का फिल कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका स्कूल का नाम रहेगा, यहाँ पर आपका बोर्ड का नाम रहेगा, जिस बोर्ड से आप बारहवीं पास आउट किए हैं वो रहेगा। और यहाँ पर आपका name of course and degree, आप यहाँ पर नेम ऑफ कोर्स जैसे बारहवीं कर रहे हैं तो यहाँ पर बारहवीं रहेगा। अगर आप कॉलेज कर रहे हैं तो यहाँ पर कॉलेज का डिटेल को फिल करेंगे, मतलब ग्रेजुएशन किस सब्जेक्ट से, मतलब किस से, जैसे बीए कर रहे हैं बीए से या बीएससी से या बीकॉम से या बीटेक, इस प्रकार से आप जो भी डिटेल है उसको यहाँ पर फिल करेंगे। उसके पश्चात कौन सी ईयर में आप पास आउट किए हैं उसको डालेंगे। उसके पश्चात रिजल्ट का प्रकार क्या रहेगा वो डालेंगे और मार्क टाइप क्या रहेगा, सीजीपीए है कि आपका मार्क टाइप है परसेंट, तो आप यहाँ पर उसका चयन करेंगे। फिर आउट ऑफ आपको यहाँ पर टोटल नंबर डालेंगे, कितने नंबर के एग्ज़ाम हुआ है, जैसे कि पाँच बारहवीं का जो होता है वह पाँच सौ का होता है, तो यहाँ पर दोस्तों पाँच सौ रहेगा और पाँच सौ में आप कितना मार्क प्राप्त किए हैं, ऑब्टेन किए हैं, उसको आपको यहाँ पर डालेंगे। उसके पश्चात परसेंट ऑटोमेटिक से आ जाएगा। उसके पश्चात आपको ऐड पर क्लिक करेंगे, तो बारी बारी से आपको बारहवीं को क्लिक करना है, फिर आपको ग्रेजुएशन को करना है, फिर अगर आप पीजी किए हैं तो पीजी के डिटेल को फिल करेंगे। तो चलिए दोस्तों इन सभी डिटेल को मैं फिल करके आपको मैं बता रहा हूँ कि किस प्रकार से आपका क्वालिफिकेशन डिटेल को फिल करेंगे बारी बारी से। दोस्तों इस प्रकार से आपको अपना क्वालिफिकेशन को फिल करेंगे। सबसे पहले आपका इंटरमीडिएट बारहवीं रहेगा, उसके पश्चात आप बारहवीं को कौन सा सब्जेक्ट लेके अपना पढ़ाई किए हैं, मैथ्स से किए हैं या आर्ट्स से किए हैं या कॉमर्स से किए हैं, जो भी आप सब्जेक्ट लेके आपको बारहवीं को पास आउट किए हैं उसको डालेंगे। उसके पश्चात किस बोर्ड से या किस यूनिवर्सिटी से पास आउट किए हैं उसको यहाँ पर डालेंगे। उसके पश्चात किस स्कूल से या किस कॉलेज से आप अपना बारहवीं क्लास को पास आउट किए हैं उस स्कूल का नाम रहेगा। उसके पश्चात नीचे आएंगे, उसके पश्चात कौन सी ईयर में आप अपना पासिंग किए हैं उसको डालेंगे। फिर रिजल्ट का टाइप क्या है, पास है कि सप्ली है, उसको इस प्रकार से। उसके पश्चात दोस्तों मार्क का टाइप है या सीजीपीए है इसको डालेंगे। फिर कितने नंबर का था आपका ट्वेल्व उसको डालेंगे और आप कितना प्राप्त किए हैं ट्वेल्व में उसको यहाँ पर डालेंगे और परसेंट कितना बना है ऑटोमेटिक से आ जाएगा। उसके पश्चात आपको ऐड पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ऐड पर क्लिक करेंगे आपको पहला क्वालिफिकेशन ऐड हो जाएगा। उसके पश्चात आपको सेकंड क्वालिफिकेशन को ऐड करना होगा। जैसे आपका ट्वेल्व एग्ज़ाम हो गया, उसके पश्चात आप ना ग्रेजुएशन को डालेंगे। उसके पश्चात दोस्तों ग्रेजुएशन को डालने के पश्चात अगर आप पीजी ग्रेजुएशन किए हैं या M Phil, PhD, NET, SLET, SET, इस प्रकार जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है, बैचलर ऑफ एजुकेशन बीएड है, इंटीग्रेटेड पीजी कोर्स है, एमपीएड है, बीली आईटीआई, जो भी आप कोर्स किए हैं उन सभी को यहाँ पर यहाँ पर डालेंगे। यह दोस्तों इस प्रकार से आपको डालना हो। उसके पश्चात यहाँ पर नेम ऑफ कोर्स या डिग्री कौन सा कोर्स किए हैं उसको आपको यहाँ पर डालेंगे, जैसे कि बीएससी किए हैं जो भी सब्जेक्ट से, इस प्रकार से आपको डाल देना होगा। उसके पश्चात दोस्तों आप डालेंगे, डालने के पश्चात किस बोर्ड या किस यूनिवर्सिटी से किए हैं तो आपको डाल देना होगा, जिस भी आप यूनिवर्सिटी से किए हैं उसको आपको यहाँ पर डाल देना होगा। उसके पश्चात दोस्तों इसको डालने के पश्चात आपको इस प्रकार से डाल देना होगा जहाँ से आप पास आउट किए हैं।
इस प्रकार से। उसके पश्चात किस इंस्टीट्यूट से किए हैं उसको यहाँ पर आपको डाल देना होगा। यहाँ पर पश्चात दोस्तों कॉलेज के नाम होने के पश्चात किस ईयर में आप पास आउट किए हैं उस ईयर को इस प्रकार से आपको चयन कर लेना होगा। चयन करने के पश्चात आपका मार्क कितना बना होगा एग्रीगेट, उसके पश्चात यहाँ पर आपको डाल देना होगा। हर ईयर का होता है 600 में, तो यहाँ पर 1800 में आपका कितना बना होगा उसको आपको डाल देना होगा। इस प्रकार से दोस्तों आपको डाल देंगे, जो भी आपका होगा उसके पश्चात इस इस प्रकार से आपको डाल देंगे। फिर यहाँ पर ऐड पर आपको क्लिक कर देना है। लिखने के पश्चात ऐड पर हमें क्लिक कर देना होगा। उसके पश्चात उस पहला योग्यता ऐड होने के पश्चात दूसरा योग्यता ऐड हो जाएगा। इस प्रकार से हमारा दूसरा क्वालिफिकेशन ऐड हो गया। अब हमें तीसरा क्वालिफिकेशन अगर किए रहेंगे तो ही ऐड करना होगा, अन्यथा आपको आगे पर आगे क्लिक कर देना होगा। जैसे ही दोस्तों अगर आप दो ही कोर्स किए हैं ट्वेल्थ क्लास, उसके पश्चात आपका ग्रेजुएशन, तो इस प्रकार से आई टिक लगा देंगे। उसके पश्चात नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर दूँगा, नेक्स्ट पर। जी हाँ दोस्तों, अगर किए रहेंगे तो इस इसी प्रकार से आपको ग्रेजुएशन को ऐड करेंगे, बारहवीं क्लास को ऐड करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएशन को ऐड करेंगे, जो भी आप कोर्स किए रहेंगे उनको ऐड करेंगे। उसके पश्चात दोस्तों आप यहाँ पर टिक लगा देंगे। उसके पश्चात नेक्स्ट पर आपको आगे बढ़ जाना होगा। तो इस प्रकार से आप जो भी कोर्स किए रहेंगे उसको यहाँ पर आपको डालेंगे। आपका ट्वेल्थ क्लास का रहेगा, उसके पश्चात ग्रेजुएशन का रहेगा, उसके पश्चात पोस्ट ग्रेजुएशन, उसके पश्चात पीजी डिप्लोमा। अगर आप जो जो कोर्स किए रहेंगे उसी क्रम में आपको यहाँ पर लिखना होगा। लिखने के पश्चात यहाँ पर मैं प्रमाणित करता हूँ पर आपको क्लिक कर देंगे। जो भी जानकारी दिया गया सही है। अगर किसी भी प्रकार से कोई गलत या असत्य पाए जाने पर मुझे चयन के किसी भी स्तर पर आयोग द्वारा अनर्हता जो है डिसक्वालीफाई घोषित किया जा सके, जो मुझे मान्य होगा। इस प्रकार आपको टिक लगाएंगे और नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपका क्वालिफिकेशन ऐड हो जाएगा। उसके पश्चात अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो आपको इस पर क्लिक करना होगा, have you any work experience, तो अगर है तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं है तो इस प्रकार से नो पर क्लिक करेंगे। या जैसे अगर आपके पास है तो यस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एम्प्लॉई नाम को आपको डालना होगा। उसके पश्चात किस पोस्ट पर आप कार्यरत हैं उसको डालेंगे। फिर कब से कब तक आप काम किए गए हैं, फ्रॉम से from date to to date तक। उसके पश्चात किस इंस्टीट्यूट, किस डिपार्टमेंट या किस ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप काम किए उसको यहाँ पर डालेंगे और सेव पर क्लिक करेंगे। लेकिन अगर आप नहीं किए हैं तो इस प्रकार से नो पर क्लिक करेंगे तो यह जानकारी आपको देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। यहाँ पर नहीं है तो यहाँ पर आपको नो, यहाँ पर नो पर क्लिक करेंगे और सेव पर आपको क्लिक कर दूँगा। जैसे सेव पर क्लिक करेंगे उसके पश्चात आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपका फ़ोटो शो हो जाएगा। जैसे दोस्त अगर आप फ़ोटो को चेंज करना चाहते हैं, यहाँ पर यहाँ पर फ़ोटो अगर आप चेंज करना चाहते हैं यहाँ पर डिलीट पर क्लिक करेंगे। उसके पश्चात तो यहाँ पर डिलीट पर क्लिक करेंगे, do you want to delete yes पर क्लिक करेंगे। उसके पश्चात इसी प्रकार से आपको सिग्नेचर को करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगर सिग्नेचर वही है तो आपको जैसे फ़ोटो को चेंज करना पड़ेगा तो यहाँ पर फ़ोटो को चेंज कर देंगे। आपको अपलोड करने के पश्चात दोस्तों यहाँ पर जो फ़ोटो का साइज रहेगा तीस के बी से सौ के बी के मध्य आपका साइन का के बी रहेगा, सिग्नेचर को पचास के बी और फॉर्मेट का रहेगा dot J P G, dot J P G या डॉट पी एन जी। यही दोस्तों यहाँ पर तीन फॉर्मेट में रहेगा। इन तीनों फॉर्मेट में आपको अपना फ़ोटो को अपलोड करेंगे। अपलोड करने के पश्चात सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए दोस्तों, आपको फ़ोटो को किस प्रकार से अपलोड करना है, यहाँ पर आपको फ़ोटो पर क्लिक करेंगे। उसके पश्चात दोस्तों यहाँ पर आपके फाइल को यहाँ पर लाना है, तो इस प्रकार से आप इस पर क्लिक करेंगे और आपके जो भी फोल्डर में आपका जो फ़ोटो है उसको आपको यहाँ पर लाना होगा। लाने के पश्चात आपको अपलोड पर क्लिक कर देंगे। इस प्रकार से आपके फ़ोटो को ढूंढ लेना है जहाँ पर भी है। उसके पश्चात दोस्तों आपको यहाँ पर ब्राउज़ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे फ़ोटो को अपलोड करने के पश्चात इस प्रकार से आपका फ़ोटो शो हो जाएगा। यहाँ पर उसके पश्चात सिग्नेचर शो हो जाएगा। अगर सिग्नेचर को चेंज करना चाहते हैं इसको भी आप चेंज कर सकते हैं फ़ोटो की तरह। अगर नहीं चेंज करना चाहते तो इसको रखने देना। उसके पश्चात आपको फ़ोटो को अपलोड करेंगे, यहाँ पर फ़ोटो शो हो जाएगा। उसके पश्चात सेव एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे तो सेव पर क्लिक करेंगे आपको डॉक्यूमेंट डिटेल सेव हो चुका है। अब आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आ रहा है दोस्तों, यहाँ पर स्टेट सर्विस प्रीलिम्स एग्जाम 2023 CGPSC prelims exam 2023 के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे कि यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके पश्चात दोस्तों यहाँ से आपको डिटेल में आ जाएगा। या यहाँ पर आपका पोस्ट रिक्रूटमेंट, आप आपके द्वारा निम्न में से जो क्वालिफिकेशन या अनुभव धारिता किया गया है उनके संबंध में बॉक्स को यस में आप क्लिक करना होगा। जैसे आपके पास जो भी क्वालिफिकेशन है उसके अनुसार। यहाँ पर दोस्तों graduation degree any stream for यहाँ पर from government recognised university institute से अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो यहाँ पर यस पर क्लिक कर देंगे। क्योंकि दोस्तों इसका क्वालिफिकेशन ही ग्रेजुएशन पास आउट है तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देंगे। जैसे सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे उसके पश्चात यहाँ पर एप्लीकेंट का नाम आपको लिखना होगा। एप्लीकेंट आप जो भी आवेदक है उसका नाम को आपको मार्कशीट के अनुसार यहाँ पर आपको लिख देना होगा। जो भी आपका नाम है उसको दोस्तों यहाँ से आपको लिख देंगे। जो भी आपका नाम है, जैसे कि मेरा नाम इस प्रकार से है तो इस प्रकार से मेरा नाम लिखेंगे। उसके पश्चात अगर आपका नाम मार्कशीट में है जिस भी प्रकार से, उस प्रकार से आप यहाँ पर लिखेंगे और सेव एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देंगे। जैसे सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे इस प्रकार दोस्तों फाइनल सबमिशन आ गया है कि आपके पोस्ट के लिए। उसके पश्चात दोस्तों आपको सभी डिटेल को एक बार से यहाँ पर से चेक कर लेना होगा। उसके पश्चात ही दोस्तों आप इस फॉर्म को आपको फाइनल सबमिशन पर क्लिक कर देना होगा। इस प्रकार से आपको सभी डिटेल को एक बार से बारी से चेक कर लेंगे, सभी जो जो आप सबमिट किए रहेंगे। इस प्रकार से दोस्तों कैटेगरी में आपको सर्टिफिकेट नंबर आ जाए, किस ज़िले के द्वारा जारी किया गया। जैसे कि दोस्तों नए जाए नए ज़िले के निवासी हैं वह नए ज़िले को ही चयन चयनित करेंगे, क्योंकि वह आपके स्थायी जाति निवास ऑटोमेटिक से ज़िला चेंज होकर आपका नया ज़िला आ गया था। अगर इस, इसको आपको चेक करना होगा तो सी जी ई डिस्ट्रिक्ट में जाके अपना आवेदन संदर्भ क्रमांक को डालेंगे और वहाँ से आप लोग बार चेक कर लेंगे आपका ज़िला कौन से है। उसके पश्चात किस अधिकारी के द्वारा जारी किया गया तो यहाँ पर आ जाएगा, कब जारी किया गया वह आ जाएगा। आपका परमानेंट एड्रेस है, कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस, जो जो जानकारी आप फिल किए रहेंगे वह सभी यहाँ पर से आ जाएगा। उसके पश्चात दोस्तों क्वालिफिकेशन डिटेल आ जाएगा, क्वालिफिकेशन डिटेल को आपको चेक कर लेना होगा। उसके पश्चात दोस्तों यस पर किए रहेंगे वह आ जाएगा यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल।
उसके पश्चात आपका फ़ोटो आ जाएगा। यहाँ से आपको दोस्तों एग्ज़ाम सेंटर, यहाँ पर सेंटर प्रेफरेंस, कहाँ आप एग्ज़ाम सेंटर लेना चाहते हैं, यहाँ पर दोस्तों आपको चयन कर लेंगे। जहाँ पर जिस भी सेंटर को लेना चाहते हैं, जहाँ आप एग्ज़ाम दिलाना जाना चाहते हैं, जिस भी सेंटर में, जिस भी ज़िले में, उसको आप यहाँ से आपको चयन कर लेंगे। उसके पश्चात दोस्तों यहाँ पर फ्री सर्विस अवेलेबल, आपको केवल सैंतालीस रुपये का पेमेंट करना होगा, चालीस और अट्ठारह रुपये का जीएसटी चार्ज मिलाकर आपको सैंतालीस रुपये का पेमेंट करेंगे। यहाँ पर आई हेयर बाई पर क्लिक करेंगे, उसके उसके पश्चात पे नाउ पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ से एग्री पर क्लिक करेंगे, उसके पश्चात दोस्तों पेमेंट के लिए पेज खुल जाएगा। इस प्रकार दोस्तों पेमेंट के लिए चौदह मिनट का समय दे रहा है। आप जिस भी माध्यम का पेमेंट के लिए उपयोग करना चाहते हैं, जैसे कि क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है, नेट बैंकिंग, यूपीआई, तो इस प्रकार से आपको उस पर क्लिक करेंगे यूपीआई। उसके पश्चात अपना यूपीआई आईडी को यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर यूपीआई का मेथड को यहाँ पर आपको क्लिक करेंगे, at the rate Y B L, okay, H D F C bank, इस प्रकार से जो भी आपका यूपीआई आईडी है या अदर है तो इस प्रकार से अदर पर क्लिक कर देंगे और मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। तो इस प्रकार से आपको अपना यूपीआई आईडी को दे देंगे और मेक पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। जैसे जैसे ही दोस्तों अपना यूपीआई आईडी डालने के पश्चात इस प्रकार से यहाँ पर पेमेंट के लिए पेटीएम में चला गया है, वहाँ से आपको पेमेंट करके जैसे कंप्लीट करेंगे यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों पेमेंट करके मैं आपको आगे का प्रोसेस करके मैं बता रहा हूँ कि किस प्रकार से आपको अपने फॉर्म को कंप्लीट करना होगा। पेमेंट कंप्लीट होने के पश्चात किस प्रकार से आपको प्रिंट कर लेंगे। पेमेंट सक्सेसफुल होने के पश्चात इस प्रकार से your payment has been successful processed इस प्रकार से आ रहा है दोस्तों। पेमेंट सक्सेसफुल होने के पश्चात आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको देख लेना दोस्तों किस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं। यहाँ पर स्टेट सर्विस प्रीलिम्स एग्जाम 2023 इस प्रकार से आ रहा है। आपको एप्लीकेशन नंबर, आपका नाम, उसके पश्चात आपको एक्शन, तो यहाँ पर एक्शन पर क्लिक करेंगे, व्यू फॉर्म पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार दोस्तों आपको फॉर्म कंप्लीट होकर यहाँ पर से आ जाएगा। यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर है, सबमिटेड है और पेड आ गया है। तो इस प्रकार से दोस्तों आ गए। इसको आप किस प्रकार नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ से आपको प्रिंट कर लेना होगा। जैसे यहाँ पर प्रिंट नहीं दे रहा है तो इसको प्रिंट करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा थ्री डॉट पर। उसके पश्चात दोस्तों आप जैसे थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे उसके पश्चात आपको आना होगा शेयर पर। शेयर पर आने के पश्चात प्रिंट पर आपको क्लिक करके इसको आप पीडीएफ के रूप में सेव कर लेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से यह जानकारी है CGPSC prelims online form किस प्रकार से और कैसे भरना है। तो दोस्तों इस पर वीडियो को आप देख के अपना प्रीलिम्स एग्जाम ऑनलाइन फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। तो इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।